हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। गुड मॉर्निंग, अपने घरों में होंगे सब, लॉकडाउन का मज़ा ले रहे होंगे। मैं और ईशु हम दोनों भी ठीक हैं। सुबह का ही टाइम हो रहा है, आठ बजे के आसपास का, क्योंकि मेरा क्या रहता है सुबह ईशु तो लेट थोड़ा उठती है, तो मैं अपना खाने पीने का जो होता है किचन का काम निपटा लेती हूँ तब तक। तो यहाँ पर मैं सांभर बना रही हूँ, तो आज मुझे इडली डोसे सांभर ये बनाने हैं, तो उसी की तैयारियाँ कर रही हूँ। सांभर की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ एक बार पहले शेयर कर चुकी हूँ, इसलिए मैंने उतनी डिटेल में नहीं करी है इस बार। तो बस कढ़ाई में तेल चढ़ाया हुआ है, यहाँ पे प्याज और लहसुन है, उसको मैं अच्छे से ब्लेंडर से थोड़ा सा वो कर लूँगी, क्योंकि एक बार मैंने एक प्याज उसमें जो दाल उबाली थी ना उसमें डाल दी थी, लेकिन मैं जब तड़का लगाती हूँ दाल में सांभर में, तो मैं इसी तरीके से लगाती हूँ, टमाटर प्यूरी बना करके और प्याज का थोड़ा पेस्ट, बहुत बारीक वाला नहीं करती हूँ, थोड़ा दरदरा रहने देती हूँ। दाल को मैंने उबाल के पहले ही रख लिया था, तो वही हेड की दाल में मैंने थोड़ा पेठा वगैरह यही सब डाल करके रख, और एक आलू भी डाला है जो मेरे पास अवेलेबल था, पेठा ही था ज़्यादा सब्जी में और कुछ नहीं था, वो डाला था। हल्दी, नमक और मेथी दाना जो होता है दो चम्मच वो डाला था, क्योंकि आप लोगों को पता ही है हेड की दाल है और भाई उड़द की दाल भी रहती है उसमें तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए चावल इसमें सॉरी दाल में मेथी डालना बहुत अच्छा होता है, जो मेरी सास का नुस्खा है ये, वो हमेशा डालती थी तो मैं भी डालती हूँ। और आज यहाँ पर मैं एक ब्लॉगर हैं, उनका नाम लेना चाहूँगी, उनके चैनल का नाम है भिवानी यूट्यूबर अंजू व्लॉग, तो आप प्लीज़ उनको भी सपोर्ट कीजिए, उनके चैनल को भी देखिए, जा करके विजिट कीजिए, अच्छी वीडियो बनाती हैं, काफ़ी टाइम हो गया बनाते हुए। देखिए आप सब लोग बोलते हैं ना कि दीदी कमेंट करके हमारे चैनल का नाम भी लीजिए, हमारे चैनल का नाम भी लीजिए। नाम लेने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि मुझे खुशी होगी कि अगर मेरी वजह से किसी को थोड़ा भी सपोर्ट मिल जाता है तो, क्योंकि आप लोग जानते हैं मैं उतनी बड़ी यूट्यूबर नहीं हूँ भाई, मेरे भी व्यूज उतने ही आ रहे हैं ढाई सौ तीन सौ, तो आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए जिससे मैं आप लोगों को सपोर्ट कर पाऊँ, सबको नाम ले पाऊँ। ऐसा कुछ नहीं है, मुझे कोई समस्या नहीं है नाम लेने में, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा सपोर्ट मुझे कीजिए जो मैं अच्छे से आप लोगों का सबका नाम ले पाऊँ। तो वहाँ आपने देखा था कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा मूंगफली, जो मैं मूंगफली की चटनी बनाऊंगी उसको मैंने बिना उसके क्या बोलते हैं तेल वगैरह कुछ डाले ऐसे ही फ्राई किया था। तो यहाँ पर अब मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा कैमरा पास में लिया ही है, मैं कहा चलो थोड़ा सा तो आपको दिखा देती हूँ। तो बस वही कढ़ाई में मैंने ऑयल चढ़ा दिया था, इसमें मैंने इसमें तड़का एक्चुअली राई का लगाते हैं, तो राई डाली थी, कढ़ी पत्ता, लाल मिर्ची और जो मैंने प्याज को थोड़ा सा पीस करके रखा था उसको डाल दिया। इनको अच्छे से भून लूँगी। उसके बाद में जो टमाटर प्यूरी है मैंने उसको डाल दिया है। और इसके डालने के बाद में फिर कुछ मसाले एक्चुअली मैं कम वहाँ पे भी डाले हुए, नमक वगैरह उस हिसाब से डाली है आप लोग भी, क्योंकि दाल में भी नमक पड़ जाता है और हल्दी भी मैंने डाली हुई है, तो इसलिए इसमें मैं उस हिसाब से ही नमक थोड़ा डालूंगी और हल्दी भी थोड़ी ही ऐड करूंगी, ज़्यादा नहीं, क्योंकि दाल में मैं पहले से ही डाल चुकी हूँ।
और इसके बाद में मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर और नॉर्मली हमारी जो थोड़ी तीखी सी, क्योंकि सांभर ना खट्टा मीठा सा ही अच्छा लगता है, थोड़ा सा तीखा सा भी। तो वही और यहाँ पर ये था सांभर मसाला मद्रासी, वो मैंने ऐड किया है। मैंने पहले भी बताया मुझे एमटीआर का अच्छा लगता है, वो अब यहाँ आजकल नहीं मिल पा रहा लॉकडाउन में तो इसको ही मैंने डाल दिया है। ये भी अच्छा है टेस्ट में। और यहाँ मैंने जो दाल उबाल के रखी थी उसको ऐड कर दिया है इसमें। और इसको थोड़ी देर मिक्स करने के बाद में इसमें पानी ऐड करूँगी, आप लोग देख रहे होंगे थोड़ी गाढ़ी है, क्योंकि सांभर बहुत पतला होता है तो इसको मैं अच्छे से पतला ही करूँगी। और उसके बाद में पानी डाला है, मैं थोड़ा सा और पानी ऐड करूँगी और अच्छे से उसको पकाऊँगी। मैंने इन सबको तैयार करके रख दिया है, चटनी वगैरह सब बना करके, और किचन मेरी बहुत फैल गई थी तो उसके बाद में फिर मैं यहाँ पर किचन को थोड़ा क्लीन करके रख दूँगी, क्योंकि सुबह में क्या है, किचन में साफ़ नाश्ता खान की तैयारी करके रख दी है, किचन साफ़ करूँगी, फिर झाड़ू पोछा, उसके बाद नहा के अपना जो दिया बाती होता है वो सब। तब तक ईशू का उठने का टाइम भी हो जाता है कि वो साढ़े नौ बजे तक उठती है, क्योंकि रात को थोड़ा लेट तक पढ़ती है और आजकल बच्चों का टाइम टेबल गड़बड़ हो रहा है। तो साढ़े नौ तक मैं ये सब काम कंप्लीट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे पता है जब मैंने तड़का लगाया था राई का, वो सब समझ सकती हो आप, इतना चिकना और ये सब हो जाता है। और इसको मैं साथ ही साथ घिस के अच्छे से, अगर साथ में नहीं करते हैं तो फिर दो चार दिन में बहुत सारा काम बढ़ जाता है, तो इसीलिए यहाँ पे मैं इसको अच्छे से साफ कर लूँगी। यहाँ पर मेरा सारा काम खत्म हो गया था और उसके बाद में मैं यहाँ डोसे बना रही हूँ। तो ये बैटर मैंने आप अच्छे से मतलब वही होता है, तीन कटोरी चावल, एक कटोरी दाल, सबको एक दिन पहले शाम को मतलब पीस के रख दिया था पूरी रात के लिए खमीर उठाने के लिए। और अच्छा खमीर पता है सुबह को देखा होगा किनारे तक भगोना मतलब भरा हुआ अच्छा खमीर उठ गया था, क्योंकि मैं हमेशा अगर मुझे दही जमानी हो या इस तरीके से मैं माइक्रोवेव के अंदर ही रख देती हूँ, तो उसको हमें किसी कपड़े से कवर करना नहीं पड़ता, उसमें अच्छे से हो जाता है। और ये मेरा आप देख रहे होंगे तवा थोड़ा सा गंदा, तो प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा, बहुत साल पुराना है मेरा, गोवा का था, गोवा का है। और आप लोगों को पता है नॉन स्टिक होता है, बहुत घिस के नहीं साफ कर सकते, नहीं तो वो छुट जाता है। और थोड़ा बहुत ऑयल डाल दें तो ये हो जा इस तरीके से। और यहाँ हाँ हो करके ईशू की प्लेट तैयार। यहाँ मैंने इसकी चटनी बनाई थी मूंगफली की, सांभर और डोसा। डोसा मेरे घर में प्लेन वाला ही बनता है, क्योंकि मुझे ईशू को मसाले वाला पसंद नहीं है। और उसके बाद दोपहर के टाइम में बनाई थी मैंने इडली, तो इडली वगैरह सब बना करके और बस खाना पीना दोपहर का भी हो गया था, क्योंकि सुबह डोसे बनाए थे, दोपहर में इडली बना दी थी। थोड़े से कपड़े थे तो वही था, मैं चलो हाथ से ही धो देती हूँ। वैसे भी तो आजकल मैं हाथ से ही कपड़े, क्योंकि गर्मियों में हल्के कपड़े होते हैं, चादर वगैरह होती है जब मशीन लगाती हूँ। सामने आप मेरी बिल्डिंग ये देख रहे होंगे, एक्चुअली ये बिल्डिंग बन रही थी लॉकडाउन की वजह से ये बीच में काम रुका पड़ा है, यहाँ पे अभी काम नहीं चल पा रहा है। तो फ्रेंड्स सुबह का काम निपट गया, सुबह से बस वही काम काम काम, आप लोगों से बातें नहीं हुई थी, तो आज मुझे कुछ बातें भी करनी है आप लोगों से। और आज मैं ये वाले रूम में बैठी हूँ, उधर ईशू की ऑनलाइन क्लास चल रही है, क्योंकि वही हो रहा है ना आजकल सब बच्चों की ही ज़्यादातर चल रही है, उसकी भी फिर वही आगे कॉलेज वगैरह पता नहीं कब खुलेंगे और उसके बाद एग्ज़ाम भी अभी कॉलेज वालों के तो हुए नहीं है, क्योंकि मई, जून, सॉरी, मई में होते हैं एग्ज़ाम तो अभी नहीं हुए हैं। और आज दिन है बृहस्पतिवार और डेट है तीस अप्रैल, क्योंकि वही हो जाता है ना, <laughs> डेट और टाइम थोड़ा सा सोचिए इसलिए बोलना पड़ रहा है, क्योंकि समझ ही नहीं आता ना कि आज कौन सा दिन है, सब दिन संडे ही लग रहा है, क्योंकि बच्चे कॉलेज कुछ भी नहीं है, सब घर पे ही है, लॉकडाउन है तो इसलिए घर के अंदर ही है। और बस सुबह का कपड़े वगैरह का जो मेरा काम था नॉर्मली हमारा होता है रूटीन लेडीज़ का सबका, वो सब ख़त्म हो गया है, मेरा निपट गया है, नहाना वगैरह सब हो गया है। तो बस आप लोगों से बात मुझे एक्चुअली ये करनी थी प्रियंका जी के बारे में। थोड़ा बाहर कुछ आवाज़ आ रही है, इस वाले रूम में बाहर आ जाती हूँ ना मैं तो थोड़ा सा जो नीचे शॉप वगैरह है वो एक टाइम होता है ना कि किस टाइम बंद करनी है तो वही शटर वगैरह तो प्लीज़ इग्नोर करना उसको। तो मैं बात करना चाह रही थी आपको यूट्यूबर प्रियंका है उनके बारे में। एक्चुअली देखिए, पहले भी मैंने एक बार वीडियो बनाई थी इन सब उनके बारे में। मैं बहुत ज़्यादा यूट्यूबरों के बारे में इस तरीके से वीडियो बनाना क्योंकि मुझे नहीं अच्छा लग रहा था, लेकिन कुछ ना कुछ रीज़न ऐसे आ जाते हैं, मुझे वीडियो बनानी ही पड़ जाती है। उस टाइम पे भी मेरे पास कमेंट आए थे कई सारे कि आपकी क्या राय है उनके बारे में, ये वो पूरा फलाना ढिकना पूरे। उसके बाद मैंने वीडियो बनाई, बीच में कमेंट बंद हो गए। मेरे पास अब एक दो दिन से फिर से कमेंट आ रहे हैं कि उन्होंने प्रियंका जी ने दिल्ली पुलिस में कंप्लेन करी थी उनकी बहन ने, या उन्होंने गोली खाई थी क्या, मतलब इस तरीके के बहुत सारा कमेंट है। और उन्होंने क्या करा है, पहले कई दिन से कमेंट कर रही थी, मैंने कोई रिप्लाई नहीं किया। अभी उन्होंने कमेंट तो मुझे मेरे वहाँ से डिलीट कर दिए हैं, लेकिन हमारी नोटिफिकेशन वगैरह में तो सब कमेंट रह जाते हैं सेव, तो वहाँ पर है, आप चाहोगे तो मैं सेव किया हुआ दिखाऊँगी। तो बस वही पूछती है मतलब कि आपकी क्या राय है। आप लोगों को पता है कि मैं चाहती तो कमेंट के अंदर भी ही है जवाब, लेकिन उस तरीके से उतना एक्सप्लेन नहीं कर सकते हम। तो वो बार बार यही पूछती है, पूरा कमेंट लिखेंगे कि आपकी क्या राय है। तो मैं आपको अपनी राय बताऊँ, मेरी राय ये है कि अगर हम किसी को पसंद करते हैं, किसी की वीडियो देखते हैं, तो उनके बारे में हम हम अच्छा ही सोचेंगे, गलत नहीं। तो आप भी अगर उनको पसंद करती हैं तो उनकी वीडियो को देखो, उनको पसंद करो, अच्छा लिखो उनके बारे में। बहुत गलत नहीं लिखा, लेकिन अपनी उनकी जो राय लिखी है उन्होंने, तो वो तुम्हारी राय थी, मेरी राय आपने पूछी थी, इसलिए मैं अपनी राय बता रही हूँ। मेरी राय यही है क्योंकि हम किसी के, हमें हक नहीं दिया कि हम किसी के ऊपर उंगली उठाएँ, हम किसी को गलत बोलें, बिल्कुल भी नहीं। क्यों, उन्होंने मेरा क्या बिगाड़ा है, कुछ नहीं। और अगर आप पसंद कर रहे हो तो आप उनकी वीडियो पर देखिए, अच्छे कमेंट कीजिए और पसंद कीजिए। अगर अगर लग रहा है आपको कि भाई उनकी वीडियो मुझे पसंद नहीं आ रही तो मत देखिए, मत जाइए वीडियो पर। लेकिन किसी की वीडियो पर जा कर के उनके बारे में कमेंट लिख करके वो सब। और दूसरी बात ये है, प्रियंका जी को चलो वो बड़े लेवल पे हैं, यूट्यूबर हैं, तो हम सब जानते हैं, लेकिन वो हमें नहीं जानती कि हम भाई यूट्यूबर हैं या कौन है, कौन Kusum Family vlog हैं, तो हम उनको कैसे गलत बोलें भाई कि हमारे साथ में उसने कुछ गलत किया है तो हम गलत बोलें। तो हम, मेरी राय तो उनके लिए बहुत अच्छी है भाई, उनकी लाइफ में जो हो रहा है देखो वो तो उनको असलियत पता है, हमें नहीं पता।
क्योंकि लोगों को हम जो दिखाते हैं वो ही दिखता है, बाकी अंदर क्या है, असलियत क्या है, वो लोगों को नहीं पता होती है। तो वो तो असलियत उन्हीं को पता है, मैं कुछ उनके लिए गलत नहीं बोलूँगी। मैं बस इतना ही करूँगी कि जो जितने उनके व्यूवर्स हैं, अगर कोई मेरी वीडियो देख रहा है तो प्लीज़ आप लोग उनको पसंद कीजिए। अगर आपको लग रहा है कि उनकी वीडियो पसंद नहीं है तो मत जाइए, लेकिन औरों के कमेंट में जा करके मत गलत बोलिए, क्योंकि आपने मेरी राय पूछी थी तो मैं कमेंट में आपको जवाब दे सकती थी, लेकिन वहाँ पर नहीं दे पाई, इस वजह से यहाँ दे रही हूँ। मैं उनकी बहुत ज़्यादा वीडियो नहीं देखती हूँ, मैंने पहले भी ये बोला, आज भी ये बोला है, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर हैं, इतनी सारी वीडियो हैं, आप लोगों को पता है हम पॉसिबल नहीं है कि उतने सारे वीडियो देखते ही रहें। तो मैं उनकी लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा जानती भी नहीं हूँ, जो मैं कुछ बोलूँ, मैं नहीं कुछ बोल सकती कि पुलिस कंप्लेन करी, दिल्ली पुलिस में ये वो पूरा, मुझे नहीं पता है यार, आप इस तरीके से कमेंट मत लिखिए। थोड़ा सा ख़राब लगता है ना कि वो पता नहीं सच क्या है, उनकी लाइफ में ऐसा हुआ भी है या नहीं है, लेकिन कमेंट कर करके आप लोग सब लोगों को जा करके तो सोचेंगे, अरे हाँ प्रियंका शायद गलत है, उसने ये सब किया होगा, इसीलिए लोग कमेंट तो वो फ़र्क पड़ जाता है। कहते हैं ना कि अगर कुछ सच है, कुछ झूठ है, लेकिन हम उसको बार बार झूठ को भी सच बोलते रहेंगे तो जनता उसी को ही सच मानने लगेगी। तो इस तरीके से कमेंट मत कीजिए। तो बस मेरा वीडियो आगे कंटिन्यू करूँगी, आपके लिए बहुत कुछ है, आपने जो देखा अब तक वो भी, और आगे भी मैं आप लिए बहुत कुछ लेकर के आई हूँ। तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताना ज़रूर कि मेरी जो मैंने बोला है वो सही है या गलत है। तो प्लीज़ कंटिन्यू करिए मेरा वीडियो। बस आप लोगों से बात करने के बाद में उस टाइम उस ये हो रहा है शाम के टाइम तो मैंने जो कपड़े धोए थे बस वही थोड़े से ही थे, उनको ही मैं यहाँ पे तय लगा के रख दूँगी। और यही होता है ना प्रेस में तीस एक बार करके दो तीन बार पहन लेती हूँ सूट, उसके बाद में, क्योंकि तय उस हिसाब से ही लगा के रख देती हूँ, क्योंकि कहीं बाहर तो जाना नहीं है, सारे दिन तो घर में ही रहना है। <laughs> पहले बाहर वगैरह जाते हैं तो थोड़ा सा रहता है, और वैसे भी प्रेस करने में थोड़ा सा मैं कंजूसी करती हूँ, क्योंकि मुझे सर्वाइकल है, बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है, उसका सामना ना करना पड़े इसीलिए। और आप सब लोग अगर चाहते हो तो प्लीज़ मैं आपका नाम लूँ तो उस हिसाब से मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरा पूरा वॉच कीजिए वीडियो, जिससे कि मैं थोड़ा सा भी आगे बढ़ पाऊँ तो आप लोगों का सबका वीडियो में नाम भी लूँगी और सपोर्ट भी करूँगी। और आपसे पहले मैंने नाम भी लिया है, क्योंकि भाई ये रहता है, देखो सब लोग ही मेहनत कर रहे हैं, आप लोग भी जानते हो, मैं भी जानती हूँ, बहुत लोग मेहनत करते हैं। और ये मेरे वीडियो ना मैं शाम का दिखा रही हूँ, पता है हम लोग छत पे गए थे ऊपर, तो भाभी भी थी वहाँ सब, ये तो मैं भाभी का किचन गार्डन थोड़ा सा दिखाया है। और थोड़ी देर बाद ही बारिश आ गई थी, इतना मौसम आप देख सकते हो कितने बादल हो रहे हैं, मौसम बहुत ख़राब हो रहा था और बहुत तेज़ बारिश आई रुक रुक करके, और बहुत जगह तो वो भी ओले भी पड़े हैं। और मैं अपनी वीडियो का आज यहीं पर एंड करूंगी। कैसा मेरा वीडियो लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। न्यू है मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और इसी के साथ मैं मिलूंगी आपको कल नए वीडियो के साथ में और नए एक्सपीरियंस के साथ में और एक नई डिश के साथ में। तो छोटा सा वीडियो था मेरा, कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।